एक फरवरी को देश में बजट आने वाला है अब जानना ये है कि देश की जनता को उस बजट से कितनी उम्मीदे हैं और किस तरह के वो बदलाव चाहती है नए बजट में जी बिलकुल ऐसा ही की लास्ट बजट भी अच्छा था बट इस बजट में हम चाहर है कि अट लिस्ट पांच लाग तक के टैक्स रिबेट हो जाए तो जिस तरह से स्कूल के और बागी खर्चे बढ़ गए हैं तीन लाग तक पॉसिबल नहीं हो पाता सारी चीजे मैनेज करन तो आपके हिसाब से अब तक का बजट भी ठीक था मोधी सरकार का लेकिन उनका आखरी बजट होगा तो हम इसमें कुछ सोच रहे हैं जैसे की मेरे इसाब से जी एस्टी कम होना चाहिए और क्या-क्या उम्मीद है आपकी इस बजट से बाकी टैक्स लेप जो फाइव लैक तक बढ़ना चाहिए जो रिबेट होना चाहिए इंप्लॉईस के लिए मैं पेट्रोल के बहब तो कम होने चाहिए एक्चल में क्या है कि इनको भी जी एस्टी के अंदर लेके आना चाहिए हर स्टेट अपना बेनिफिट देख रही है और आम लोगों के लिए कोई कुछ नहीं कर रही है जागा जी एसे लग लग रेट चल रहे हैं हो सकते हैं इन सब्सक्रम को बेनिफिट में ज़ी जो आम पस्रे प्रज़नी कर पाएंगे तो कुल मिलाक है इनका कहना यह है कि पेट्रोल के दाम कम हो जिस तरह से पेट्रोल के दाम बढ़ते हैं लोगों को अलग-अलग तरह की परिशानिया आ रही हैं दोने गाड़ी चलाती हूं अल्मोस्ट टूवीलर लेके जाती हूं क्योंगी ताकि प तो सारे का रेट बढ़ गया सब कस्टमर कद इ20 का जाते दें पहले जी समय यह फेले जिसे से अंध इसला से"; हम सोचास सब्ãy酬 इसलब से चलना चाई है जिए दालों के गोरे वी पिछली साल से हम चाहते हैं यह कम वगये वही इसलिए थोड़ा ठीक हो एन्दापानी इसलिए सई थोड़ा बजट हो जाए कम पिछले साल जभी बढ़ गए तरहें कितने बीकरी ओझाती है वहीम स्पतear मेंगाई के वारे में बहुत जादा है मेंगाई बहुत काम होनी चाहिए और ये गुंड़ागर्दी खतनी चाहिए जो कि बहुत जादा गुंड़ागर्दी मचगी है जो महलाओं के उपर अत्याचार हो रहे हैं ये खतनी होने चाहिए आप रिटायर्ड हैं तो कुछ बताना चाहेंगे कि आपके टाइम में और अभी के टाइम में कितना बदलाओ आया है और आप क्या चाहते हैं कि और क्या बदलाओ आया है उनके जगे कोई भी फिलप नहीं कर रहा है, आदमी कोई नहीं लिया है इसलिए बेरुदगारी बहुत ज़्यादा चल रही है जो जगे खाली पड़ी है, चाहे कोई भी पोस्ट है उस पोस्ट पे आदमी भरती नहीं कर रहे है पुरी शॉप पे आप देख रहे हैं, पुरा मार्केट सुना पड़ा हुआ है, लोग खड़े हैं, एक दुसरे का मुह देख रहे हैं, सिर्फ और ढूंड रहे हैं, सोच रहे हैं कि कोई तो कस्टमर आजा है, कस्टमर भी कैसे आएगा, कुछ भी चीज लेने से पहले, कारों में जा जाके एक एक दुकानदार से मिल रहे हैं, और जान रहे हैं कि उन्हें कल के आने वाले बजट से कितनी उम्मीदे हैं,